हैलो दोस्तों तो दोस्तों कैसे हो आप सब आज की जो विकेंसी आ रखी है वो आ रखी यहाँ पे रेलवे रेकूरिटमेंट बोर्ड के तरह उसे बंपर भरती का बिल्कुल फ्रेशर कैनिडेट के लिए अफिशली नूटिफिकेशन यहाँ पे निकाला गया है तो किसी भी का कोई भी एक्सपिरेंस यहाँ पे नहीं मांगा अगर आप फ्रेशर है आप एलिजिबल है इसको अप्लाई कर सकते हैं जूनियर इंजिनियर के पद आपको देखने को मिलेंगे उसके लावा यहाँ पे सीनियर से एक्शन इंजिनियर के पदों के लिए विकेंसी आपको मिलेगे डिप्लूमा और B.B.Tech आपको देखने को मिलेगे साती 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 जो वेकेंसी रहेगी मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ यहाँ पर आपका contract चलेगा तो इसके अंदर contract भी इस पर vacancy निकाले गई है अगर आप interested हो तो आप इसके लिए apply कर देना selection process यहाँ पर बहुत easy है कोई भी CBT exam आपका नहीं होगा कोई आपका interview नहीं होगा बस आपका जो selection रहेगा वो आपने जितने भी अपने education qualification में आपके percentage बने हैं उसके साफसे selection देखने को मिलेगा तो apply जरूर कर दीजेगा बहुत अच्छी vacancy है salary आपका बढ़िया रहेगा जूनियर इंजिनियर का level 6 के according रहेगा और senior selection इंजिनियर का level 7 के according salary आपको देखने को मिल जाता है तो YouTube पे सबसे पहले update दे रहे हूँ इससी बात प्या comment box में इतना जरूर बता देना कि आपका education qualification कौन सा है कौन सी आप job search कर रहे हैं आपकी branch कौन सी आपका trade कौन सा है और आपका pass out year कौन सा है जब तक आप मुझको बताओगे नहीं तब तक मुझको पता नहीं चलेगा ताकि मैं आपको next video के अंदर वही update भी provide करवा दूँगा जो आपने comment box में comment करके बता रखा है और अगर आप मुझसे directly connect होना चाते है बात करना चाते हैं तो मैंने आपको video के comment box में एक link भी provide करवा रखा है connect with me का अगर आप उस पे click करते है तो directly tab open हो जाते है और आप जिस भी platform का यहाँ पे use करते है आप directly उसको join कर सकते हैं जैसे क कि आपको join कैसे करना है माल लेते कि आप telegram पे मुझको join करना चाते है बात करना चाते है तो यहाँ पे telegram channel का link दे रखा है इस पे आप click करके directly आप telegram पे connect हो सकते हैं उससे और बात कर सकते है तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस channel पे नहीं है तो channel को subscribe कर ले पास म आप मैंने directly officially notification को download कर लिया है जैसा कि आप अभी screen पे देख पा रहे हैं तो मैं आपको तरीका भी बताऊंगा कि इस notification को आप इनकी officially website के थुरू कैसे download कर सकते हैं तो वीडियो को अंते तक पूरा देखीगा apply करने का जो method रहेगा यहाँ पे आपको offline apply करना पड़ेगा बलक document draft को और सारे document attach करके यहाँ पे आपको बेजना पड़ेगा इसके लावा यहाँ पे जो वेकेंसी रहेगी central railway की तरफ से वेकेंसी निकाली गई है और यहाँ पे दो type की position है senior technical associate का junior technical associate का जिसको आप कह सकते है junior engineer और senior engineer का position रहेगा यह जो वेकेंसी है contract base पे वेकेंसी है तो य यहाँ पे इन्होंने senior technical associate रख दिये junior technical associate रख दिये salary आपका सेम रहेगा level 6 का salary यहाँ पे रहेगा junior engineer का और level 7 का salary आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे जो आपका रहेगा senior section engineer का salary आपको सेम देखने को मिलेगा important date के बारे में बात करें तो इसका जो last date रहेगा यहाँ पे व वहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि आपका junior engineer works department के अंदर vacancy निकाले गई है contractual basis पे vacancy आपको देखने को मिलेगी इसके लब यहाँ पे कौन से address पे आपको अपने form को बेजना है यहाँ पे शुरुआत में highlight कर रखा है जिसको आप देख सकते है डार कर रखा है इस address पे आपक अपने application form को manually fill करके बंद करके यहाँ पे आपको भेज देना है पहुंच जाना चीए 25 October 2023 तक आपका जो application form है वो यहाँ पे पहुंच जाना चीए उसके लब अगर बात करें यहाँ पे कुछ और important point के बारे में total number of vacancy 135 135 vacancy आपको देखने को मिलेगी दोनों की junior engineer की और senior section engineer की अब बात कीज़े यहाँ पे qualification के बारे में तो अलग-अलग department wise vacancy है पहले department आपका civil कर रहेगा और मैंने आपको बताया कि senior technical associate का salary senior section engineer के equivalent देखने को मिलता है level 7 का salary नोंने mention कर रखा है और junior technical associate का salary junior engineer के equivalent आपको देखने को मिलता है level 6 का salary आपको देखने को मिलेगा यह आपका department पहला civil का है इसके अंदर अगर आपने आपने बीटेक कर रखा है civil में या फिर civil as a subject आपकी डिगरी में है तो आप apply कर सकते है senior section engineer के position के लिए जिसको आप कह सकते है senior technical associate के position के लिए और वहीं अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है और civil as a subject आपकी डिप्लोमा में है या फिर आपने बीएसी कर रखा है civil as a subject आपकी बीएसी में है तो आप apply कर सकते है junior technical associate के position के लिए दोनों में difference बस salary का रहेगा उसके बाद आता है यहाँ पे S&T department आपको देखने को मिलेगा अब S&T department के अंदर यहाँ पे अगर आपने बीटेक कर रखा है electrical या फिर electronics या फिर यहाँ आपका सब्जेक्ट है आपकी डिगरी के अंदर तो आप apply कर सकते हैं यहाँ पे senior technical associate के लिए level 7 का salary है वही अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है electrical electronics या टेली कम्मिनिकेशन आपके डिप्लोमा में है subject तो आप apply कर सकते है junior technical associate की position के लिए जहाँ पे salary level 6 का देखने को मिलेगा उसके बाद आता है यहाँ पे electrical department के अंदर vacancy है तो अगर आप apply कर रहे हैं यहाँ पे senior technical associate के लिए तो आपने b.tech किया होना चीए electrical engineering या फिर electrical as a subject आपके b.tech degree में है तो आप इसको apply कर सकते हैं यहाँ पे senior technical associate के लिए वही अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है electrical में या फिर electronics म हैं तो आप इसको apply कर सकते है junior technical associate की position के लिए percentage criteria के ध्यान रखिएगा क्योंकि यहाँ पे percentage criteria mention कर रखा है general candidate के लिए 60% का होना चीज़रूरी है उनके diploma में या फिर उनकी b.tech की degree में या फिर उनोंने b.st कर रखा है तो उसमें अगर आप obc candidate है तो 55% होने चीए और अगर आप assist candidate है तो 50% का criteria है यहाँ पे complete होना चीए age criteria सेम रहेगा अगर आप apply कर रहे है यहाँ पे junior technical associate के लिए या फिर senior technical associate के लिए तो यहाँ पे जो आपके age limit रहेगी UR और EWS candidate के लिए 18 साल से लेगे 30 साल तक की candidate इसको apply कर सकते है बाकी major relaxation देखने को मिलेगा age count होगा 4 October 2023 तक आपक age count होने वाल है उसके लवा यहाँ पे जो आपका application piece है वो भी mention कर रहे है अगर आप यहाँ पे general candidate है उसमें भी male candidate है या फिर EWS के अंदर भी male candidate है तो आपको 500 रुपे पी करने पड़ेंगे इसमां आपको demand draft कटवाना पड़ेगा यह जो address दे रहे है यहाँ पे इस यहाँ प पिर आप SST candidate है, OBC candidate है, Minor T में आते हैं, EWS candidate है जो कि उन्होंने mention भी कर रहा है तो आपको 250 रुपे का demand draft यहाँ पे कटवाना पड़ेगा demand draft कैसे कटवाना है यह जो दे रखा है इस नाम से आपको demand draft कटवाना है bank आपको जाना पड़ेगा और इस नाम से आप DD कटवाके वो 25 एक्टूबर 2023 तक उसके अलब अगर बात करते हैं यहाँ पे selection process के बारे में यहाँ पे इन्होंने qualification को 55% marks दिये हैं, experience को यहाँ पे 30% है और अगर आप यहाँ पे जो आपका personal interview होगा, intelligence test होको उसके 15 marks हैं तो यहाँ पे 100 marks का यह आपका total average आपको देखने को मिलेगा, salary के ब accommodation और सारी चीजे company आपको यहाँ पे पे करेगी, जो कि यहाँ पे इन्होंने mention कर रखा है, अब बात करते हैं, training भी आपका होगा, यहाँ पे जो कि इन्होंने mention कर रखा है, और यह जो आपके पास format है, application form का, यह notification के अंदर यह आपको दिया गए, इस format का print out निकालना है, print out मिकालने के बाद इसको अच्छे से यहाँ पे manually fill करना है, आपको लिखना पड़ेगा, black pen का use करना है, यहाँ पे आपको फोटो आजाएगी, father name, date of worth आजाएगा, community, gender, अदार कार्ट नंबर, यह सारा form आपको अच्छे से fill करने के बाद, जो address इन्होंने बताया है, उस address पर वीडियो के description में दे दूँगा, और मैं आपको अभी बता देता हूँ कि आपको notification को कैसे download करना है, इसको आप अच्छे से readout कर लिजेगा, तो चलते हम यहाँ पे इनके official website पर, जिसका link मैं आपको वीडियो के comment box में दे रखा है, वीडियो के description में भी दे रखा है, तो वहा वीडियो के अच्छे से देखिएगा, मैंने आपको वीडियो के description में जो आप अभी यह दे रहे हो, उसमें आपको apply link दे रखा है, उस पर आपको कर देना है click, जैसे आप click करेंगे आपके सामने directly, central railway की officially website open हो जाएगी, आपको screen पे दिख रहा होगा, और यहाँ पे top पे central railway का officially website का link यहाँ पे दे रखा है, मैं directly आचुका हूँ, इनके carrier वाले page पे जो कि आपको screen पे दिख रहा होगा, और यहाँ पे अपने को क्या करना है, कि जो contractual J.E. और J.T.E. का जो यहाँ पे form है, उसको आपको download करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, कि आपको दिख यह आपके mobile के अंदर download हो जाएगा, जिसमें device का आप यूज कर रहे हैं, उसमें download हो जाएगा, वहाँ पे उसको printout निकालना है, printout निकालने के बाद, जो मैंने आपको application form को submit करने का तरीका बताया है, आप उसको follow करेगा, और यहाँ पे आपको base देना है, पूरा detail में, पिर भी कोई doubt है, कोई query है, कोई सवाल है, कुछ पूछना है, तो नीचे comment box में comment करके फूछ सकते हैं, या फिर आप मुझसे directly connect हो सकते हैं, link मैं आपको वीडियो की comment box में दे रखा है, तो आज के लिए बस इतना ही, वीडियो को like करेगा, share करेगा उन लोगों तेक जिनको job की need है, और comment box में आप अपने education, qualification को, pass out year को, pressure हो, या फिर experience older हो, ये सारे चीज़े comment करके बता दीजेगा, all the very best, जैहिन!